सुभाषपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष Om Prakash Rajbhar जी हमारे साथ मौजूद हैं बातचीत के लिए। हाथ में एक पर्चा पकड़े हुए हैं। आज तमाम लोगों की ज्वाइनिंग कराने के लिए जा रहे हैं। कह रहे हैं कि सुभाषपा का अब हम कुनबा बढ़ाएंगे। सर, कौन-कौन ज्वाइन कर रहा है और किस टाइम ज्वाइन करेंगे?
देखिए, रविंद्रालय बैठक है, उसमें कुछ सौरभ पासवान रिटायर्ड आईपीएस हैं, मोहम्मद आरिफ हैं Samajwadi party, Om Prakash Chauhan Samajwadi party, Shrimati Babita Pal Bahujan Samaj party, Anoop Pandey Samajwadi party, Ankit Srivastava Congress, Ashish Singh Samajwadi party, Vishal Pandey BSP, Saurabh Kanaujia Sapa, Prashant Singh BSP. ये यहाँ की सूची है। अभी लोग आ रहे हैं रविंद्रालय, वहाँ भी लंबी सूची होगी। ये लोग पार्टी की विचारधारा से प्रभावित होकर पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं।
पार्टी की विचारधारा से आप कह रहे हैं ये लोग प्रभावित हो रहे हैं, किसी तरह का डर तो नहीं है या लाभ लेने के लिए तो नहीं आ रहा है? क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की सरकार है प्रदेश में, आप उसके गठबंधन के साथी हैं। अभी तक तो पार्टी की विचारधारा से प्रभावित न हुए थे, अब अचानक से क्या हो गया एकदम आपके सरकार में जुड़ते ही?
हम कहाँ तब से नौकरी बांटत हई, हम कहाँ ठीका पट्टा बांटत हई। ये लोग, इन लोगों को लग रहा है कि हम, हम Om Prakash Rajbhar जो हैं उनके साथ रहना चाहिए, क्योंकि वहाँ बड़ी दिक्कत है। सपा में मिलने में अखिलेश जी से एक एक हफ्ता लखनऊ टिकना पड़ता, तब भी नहीं मुलाकात होती है। बसपा के यहाँ वही हाल है, कांग्रेस के यहाँ वही हाल है। और यहाँ तक गेट खुला हुआ, सीधे चाप के आते हैं, मुलाकात हो जाती है। तो कहते हैं साहब कुछ होए चाहे ना होए, लेकिन कम से कम आप मिल लेते हैं, हम लोगों की यही बड़ी खुशी है। इस नाते हम लोग वहाँ जाके थक गए देख के, मिलने मिल नहीं पाते हैं, इस नाते हम लोग आपके साथ हैं।
स्वामी प्रसाद मौर्य की आज ललकार UTTAR PRADEsh में होगी लखनऊ से। शाक्य सैनी कुशवाहा मौर्य समाज के आज तमाम बड़े लोग जो है, बड़े नेता भी यहाँ जमा होंगे और पीडीए की बात वहाँ पर की जाएगी कि किस तरह से पिछड़ों को एक करना है। भारतीय जनता पार्टी उनका आरक्षण खाए ले रही है, चबाए ले रही है, इस तरह की बातें हो रही हैं अभी से। क्या कहेंगे आप, इतना बड़ा सम्मेलन हो रहा है, कितना डैमेज कर पाएंगे आप लोगों को?
जो आरोप वो लगा रहे हैं, Samajwadi party की सरकार खुद थी, Samajwadi party ने अति पिछड़ों का हिस्सा लूटा, उनका आरक्षण खाया, ये सबूत है, गारंटी के साथ राजभर कह रहा है। हाई कोर्ट ने 3 सितंबर 2013 को आदेश दिया कि UTTAR PRADEsh में 96 जातियों में 12 जातियां आरक्षण का लाभ उठा रही हैं, जिसमें नंबर 1 पर यादव लाभ उठा रहा है। शेष जातियों को बांट करके दिया जाए। क्यों नहीं दिया Samajwadi party ने? 18% वोट मुसलमान देता है, 9% यादव। अब मुख्यमंत्री क्यों नहीं बनाया उनको? क्यों नहीं सिपाही बनाया? दरोगा क्यों नहीं बनाया? ये पीछे एक बना रहे हैं, सम्मेलन कर रहे हैं पीछे पीडीए का, और टिकट देंगे जी को, जनरल को, बात करेंगे पीडीए का, पिछड़े का, और टिकट देंगे जी को। यही है इनका फार्मूला। इनको चाहिए पीडीए के अगवा जी लगा लें, तब जो अंत सही रही। जाइएगा तो पूछिएगा कि
अगर वो जी लगा लें तो क्या आप उनके साथ जुड़ जाएंगे जाके?
क्यों जुड़ेंगे? हम उनके साथ क्यों जुड़ने जाएं? वो जी लगावे चाहे ना लगावे, हम क्यों जुटने जाए भैया? हम तो जहां जुट गए वहां जुट गए हैं। आओ बता रहा हूं कि जाइएगा तो उनसे पूछिएगा कि यादव के बाद नंबर दूसरों का आई कि खाली यादव जी रही हैं, मौर्यो जी आई हैं, पटेलो जी आई हैं, चौहानों जी आई हैं, राजोभर जी आई हैं, मुसलमानों जी का नंबर आई कि खाली वोटवा देबा, खाली गुमराह के, के सबकर वोट लेबा। चला अब्बा तो भेंट भइल राजभर से।
2013 में हाई कोर्ट का आदेश हुआ था कि इनको जो है वो आरक्षण दिया जाए, सरकार थी Akhilesh yadav की, उन्होंने नहीं दिया, आपका आरोप है। फिर क्यों आप साथ में आ गए थे अभी जब चुनाव 22 में होने जा रहे थे?
भाई मैंने कहा था कि इसको लागू करना पड़ेगा सरकार आते ही, तब गए थे हम। इस बार पहले ही बात करके फाइनल करके गए थे। इसी नाते न उन्होंने टिकट में जब शुरू किया, जान गए कि ये लड़ेगा, तो अपनी पार्टी के प्रत्याशी हमको दिए कि हमारी पार्टी से लड़ा दो, नहीं तो ये अपनी पार्टी के लड़ाएगा तो जीतेंगे तो लड़ाई करेगा। तो जानते थे कि हम मुख्यमंत्री तब तो हो ही गए हैं, चुनाव हो चाहे ना हो। अहंकार आ गया था। हम गए थे तो एकदम सोच समझ करके ठोक ठटा करके एकदम गए थे।
घोसी में आप ही के आदमी ने स्याही फेंक दी, ऐसा आरोप है Akhilesh yadav का। ट्वीट भी किया है आज उन्होंने कि भारतीय जनता पार्टी का नेता था, उसने स्याही फेंकवा दी, कहा सहानुभूति मिल जाएगी दारा सिंह को।
ऐसा है ना, देखिए कि आज के तारीख में ये काम, ये हरकत अगर कोई कर सकता है तो Samajwadi party, दूसरे के पास हिम्मत नहीं है। न बसपा के पास हिम्मत है, न भारतीय समाज पार्टी, न अपना दल, न निषाद पार्टी, ये नहीं कर सकते। Samajwadi party की हताशा और निराशा है। Samajwadi party जान रही है कि राजभर वोट दे नहीं रहा है, चौहान वोट दे नहीं रहा है, निषाद वोट दे नहीं रहा है, मौर्य वोट दे नहीं रहा है, पाल वोट दे नहीं रहा, प्रजापति दे नहीं रहा है। बड़ी संख्या में मुसलमान bjp को वोट देने जा रहा है। चिढ़ इस बार की बढ़ रही है कि bjp को मुसलमान क्यों वोट दे रहा है। मैंने देखा जब उन वीडियो पड़ा था, मैंने जब कमेंट देखा तो सब उसमें निन्यानवे परसेंट Samajwadi party का ऐसा ऐसा कमेंट था कि तेरे साथ रहे तो वो अच्छा है और दूसरे के साथ जाए तो बुरा है। हिस्सा मत दो उनको, हक मत दो। अगर वो राशन लेने के लिए, आवास लेने के लिए, शौचालय लेने के लिए, पेंशन लेने के लिए, दवाई के लिए, पैसा लेने के लिए अगर दूसरी जगह चला जाए तो वो बुरा है। अब खाली आपके यहाँ रहे, लात खाए, मार खाए, कुछ न पावे तो सही रहे।
Akhilesh yadav आजकल मंचों से इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि बुलडोज़र के दिमाग नहीं होता, उसके स्टेयरिंग होती है। बड़ी बड़ी इमारतें बनी हैं जिनको अवैध सरकार नहीं देख पा रही, हमारी सरकार बनेगी तो हम देखेंगे उनको, ऐसी बिल्डिंगों पर भी बुलडोज़र चलाए जाएंगे।
पहलवा लोग कहें कि अहिर के बुद्धि 12 बजे खुलल अब है। <laughs> जाने ये का बतियई हन? ये लूट लेना राजभर का हिस्सा, ये लूट लेना चौहान का, पाल का, प्रजापति का हिस्सा लूट लेना। ये दूसरे का का बुद्धि खोली है? अपन पहले बुद्धि खोल लें।
ये अपन बुद्धि खोल लें, ये राजभर है।
नहीं, ये बात आप क्यों कह रहे हैं कि अहिर, अहिर की बुद्धि 12 बजे, ये सब नहीं, ये, ये लोकतंत्र में मर्यादा खिलाफ।
क्यों नहीं कहेंगे? लोग कहते, हम थोड़ा कहते हैं यार, नहीं लोग नहीं, मैं, मैं थोड़ा कह रहा हूं, मैं लोकतंत्र में मैं नहीं कह रहा हूं, लोग कहते हैं, हम थोड़ा कहते हैं, लोग कहते हैं।
घोसी उपचुनाव जीत रहे हैं आप लोग, आपको क्या लगता है? क्योंकि दावे बड़े-बड़े उधर से भी किए जा रहे हैं कि ये चुनाव दारा सिंह चौहान हार जाएंगे।
अच्छा ये बताइए कि एक पार्टी जो हो कह दे कि हम जीत, हम हार जाब, है हिम्मत किसी के पास? निर्दल पर्चा भर ले जौने के सौ वोट न पाई हो ताल ठोको तो हम जीत ही जाब। अब ओके का कहीं हम? जौने के पर्चा भरे के सौ नहीं, वो अभी पर्चा खारिज हो गल बा और घूम घूम के उ सपा का वोट मांगा था, कहता हम जीत जाब, हमार पटिया जीत जाई, ओके इहो नहीं पता है।
Akhilesh yadav एक बात और कहते हैं कि आप गाना गाते थे चल सन्यासी मंदिर में, अम, अपने मंचों से उन्होंने इस बात को कहा। अब कहा कि अब आगे की लाइन गा के सुनाएं तो हम जाने। और ऐसे लोगों को जो है वो गले लगाया भारतीय जनता पार्टी ने हार के डर से, जो लोग प्रधानमंत्री को झूठा कहते थे, मुख्यमंत्री को झूठा करते थे, कहते थे, ये सारी बातें उन्होंने मंचों से कही।
चुनावी जुमला था, विधानसभा के अंदर सुना दिया ना। इन्हीं अखिलेश और mayawati जी, अखिलेश जी के नाकामी, अति पिछड़ों के साथ अन्याय अत्याचार करने की वजह से बड़ी संख्या में अति पिछड़ा हुआ दलित चला गया bjp के साथ। जो बचा खुचा था कुछ संजय निषाद जी के पास, कुछ आशीष पटेल जी के साथ, कुछ Om Prakash Rajbhar के साथ, ये तीनों चले गए bjp में। बचा का है, बचा का है इनके पास? ये खाली चिल्लाए, ऐसा कुछ हो नहीं।
आगे की लाइन गाना कह रहे हैं, गा के बता दें,
सुनाए नहीं वो सदन में सुनाए ना, हमसे क्या खाली गाना गाए, तो पहले से चले गए और जो बचे हुए थे उन लोगों ने गाना सुना दिया कि मेरे अंगने में तुम्हारा क्या काम है।
लेकिन उस गाने के आगे की लाइन ये है कि ते, कि तेरा चिमटा मेरी चूड़ियां दोनों साथ बजाएंगे।
नहीं, यही लाइन है, नहीं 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 नहीं, आप, आपको भरम है, तब लाइन दूसरी है, वो जो सुनना चाहते थे उनको वो सुनवा दिया है।
चलिए, अब मंत्री कब बन रहे हैं इसके बारे में एक डेट बता दीजिए कम से कम।
डेट चुनाव बाद बताएंगे।
घोसी के चुनाव के बाद शपथ लेंगे।
हम्म।
बातचीत के लिए शुक्रिया। Om Prakash Rajbhar जी ने बड़ी बेबाकी से अपनी बातें कही और साफ तौर पर कहा कि जब घोसी के उपचुनाव हो रहे हैं उसके बाद जब मौका आएगा तो हम कब शपथ लेंगे इसकी तारीख भी बताएंगे। और Akhilesh yadav पर उन्होंने जमकर हमला बोला। कैमरामैन सौरभ झा के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।